हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे मध्यप्रदेश जीके में मध्य प्रदेश से जुड़े Important facts, वन लाइनर्स जानेंगे। लगभग 323 वन लाइनर्स होंगे आज के वीडियो में और यह मध्य प्रदेश की पीएससी और व्यापम परीक्षाओं में कई बार पूछे जा चुके हैं और आगे भी पूछे जाने की संभावना रहती है। तो चलिए जानते हैं मध्य प्रदेश से जुड़े महत्वपूर्ण वन लाइनर्स। राज्य का एकमात्र सैनिक अड्डा तो वह कहाँ है? महाराजपुरा मुरार ग्वालियर में। हिंदी भाषा में गजेटियर प्रकाशित करने वाला प्रथम राज्य है तो वह है मध्य प्रदेश। जरदोजी के लिए प्रसिद्ध है तो वह है भोपाल। न्यूज़ प्रिंट मिल ने नेपानगर बुरहानपुर में है। सिक्योरिटी पेपर मिल यह होशंगाबाद में है। राज्य में सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है तो वह है पचमढ़ी महादेव पहाड़ी, एक सौ निन्यानवे सेंटीमीटर वर्षा होती है। मध्य प्रदेश के शीर्ष खनिज राजस्व देने वाले जिले हैं तो वह हैं सिंगरौली, अनूपपुर, सतना, छिंदवाड़ा और शहडोल। सफ़ेद शेरों की भूमि कहते हैं रीवा के लिए। चंदेरी साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है अशोकनगर। प्रमुख लोक नाट्य हैं मध्य प्रदेश के माचा जो मालवा और स्वांग बुंदेलखंड में और काठी निवाड़ में। राज्य विधानसभा भवन का नाम क्या है तो वह है इंदिरा गांधी भवन। राज्य में सबसे कम वर्षा वाला स्थान कौन सा है तो वह है भिंड, पचपन सेंटीमीटर। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है तो वह छिंदवाड़ा है। क्षेत्रफल में सबसे बड़ा संभाग कौन सा है तो वह जबलपुर है। जनसंख्या में छोटा संभाग तो वह शहडोल है। प्रदेश का पहला ग्राम न्यायालय तो वह है बैरसिया, बैरसिया में जिस जो स्थापित हुआ अक्टूबर 2009 में। राज्य का न्यूनतम क्षेत्रफल वाला राष्ट्रीय उद्यान तो वह है जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान डिंडोरी में। मध्य प्रदेश का प्रथम पर्यटन नगर तो वह कौन सा है? शिवपुरी। राज्य में ग्राम न्यायालय की स्थापना हुई 26 जनवरी 2001 में झांतला ग्राम नीमच राज्य अधिनियम द्वारा। संवैधानिक आधार पर पंचायती राज व्यवस्था को लागू करने वाला प्रथम राज्य तो वह है मध्य प्रदेश उन्नीस सौ चौरानवे में। तेंदुपत्ता उत्पादन एवं बीड़ी निर्माण में राज्य का स्थान कौन सा है तो राज्य का है मध्य प्रदेश राज्य का प्रथम स्थान। गांजा उत्पादक जिले कौन से हैं तो वह है खंडवा, बुरहानपुर। भारत भवन के वास्तुकार का नाम तो वह है चार्ल्स कोरिया। <clears throat> राज्य का सबसे बड़ा जंक्शन तो वह है इटारसी, होशंगाबाद। एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन संयंत्र केंद्र तो वह मध्य प्रदेश के उज्जैन में। राज्य का पहला नगर निगम तो वह है जबलपुर में अठारह सौ चौंसठ में। राज्य की सबसे ऊंची चोटी तो वह है धूपगढ़, एक हज़ार तीन सौ बावन मीटर है जिसकी ऊंचाई। एशिया में प्रथम व विश्व में तीसरा लेजर अनुसंधान केंद्र तो वह है इंदौर में। सी ए टी जिस उन्नीस सौ चौरान, उन्नीस सौ चौरासी में स्थापित हुआ। राज्य का एकमात्र उद्यानिकी महाविद्यालय तो वह है मंदसौर में। भारत का प्रथम ऑप्टिकल फाइबर कारखाना तो वह है मंडीदीप रायसेन में। राज्य का पहला जैव आरक्षित मंडल वह है पचमढ़ी होशंगाबाद। मध्य प्रदेश का पहला सेल रिच जैव खाद्य संयंत्र तो वह भोपाल में है, कृषि आयोग विकास निगम द्वारा स्थापित है। राज्य का प्रथम हाईवे एक्सप्रेस मार्ग इंदौर इंदौर हाई इंदौर भोपाल हाईवे है। जो राज्य का प्रथम हाईवे एक्सप्रेस मार्ग है वह है इंदौर भोपाल हाईवे। राज्य का मैंगनीज उत्पादन में स्थान तो वह है प्रथम। राज्य का एकमात्र सैनिक स्कूल तो वह है रीवा में। मड़ई वन्य जीव रेंज तो ये है होशंगाबाद जिला सोहागपुर। मध्य प्रदेश का प्रथम पर्यटन नगर शिवपुरी है। प्रदेश का सबसे लंबा पुल तवा नदी पुल है। प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग N H three three nine B है। प्रदेश का सबसे गर्म स्थान कौन सा है मध्य प्रदेश का? तो वह है गंजबासौदा। और प्रदेश का सबसे ठंडा स्थान तो वह है शिवपुरी। प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थल तो वह है पचमढ़ी और सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र है तो वह है भिंड। सबसे मोटी कोयला परत तो वह सिंगरौली में पाई जाती है। सबसे बड़ा भौतिक विभाग तो वह है मालवा का पठार। प्रदेश का मालवा क्षेत्र ही सर्वाधिक गेहूं उत्पादक क्षेत्र है। राज्य की सर्वप्रथम नग, नगर पालिका है वह दतिया में है, जिसे 1950 में बनाया गया था। राज्य की ऊर्जा राजधानी किसे कहते हैं? तो वह सिंगरौली के लिए। मध्य प्रदेश का पहला नर्सिंग पीएचडी शोध केंद्र इंदौर में खोला जाएगा। राज्य का एकमात्र फासिल राष्ट्रीय उद्यान डिंडोरी में स्थित है। राज्य का पहला जीव रिसर्च मंडल पचमढ़ी में स्थित है और पचमढ़ी होशंगाबाद जिले में स्थित है। प्रदेश की पहली साइंस सिटी है वह इंदौर है। मध्य प्रदेश का पहला सूखा बंदरगाह वह भी इंदौर में स्थित है और राज्य का प्रथम आदिवासी खेल विद्यालय अलीराजपुर में स्थित है। प्रदेश का एकमात्र किशोर बंदी गृह नरसिंहपुर में स्थित है। मध्य प्रदेश का पहला आदिवासी अंचल में मेडिकल कॉलेज खंडवा जिले में खोला गया। मध्य प्रदेश विधानसभा के सर्वप्रथम सत्र के समय विधानसभा के सचिव थे तो वह थे श्री खंडेराव केशवराव रंगोले। प्रदेश का प्रथम विशेष आर्थिक क्षेत्र इंदौर में स्थापित किया गया है। ऐतिहासिक धरोहर के संरक्षण के लिए प्रदेश का पहला राज्य संग्रहालय भोपाल में स्थापित किया गया है। मध्य प्रदेश का प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व पचमढ़ी में स्थापित किया गया। देश में एकमात्र नीमच में अफीम की फैक्ट्री है। जिला सरकार की अवधारणा को अपनाने में मध्य प्रदेश का पहला स्थान है।
मध्य प्रदेश में सीमेंट कारखानों में एकमात्र मानधार में सार्वजनिक प्रतिष्ठान है। मध्य प्रदेश में सूती कपड़ा मिल सर्वप्रथम बुरहानपुर में स्थापित की गई। मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में पहले तितली पार्क का लोकार्पण किया गया था। डोर टू डोर कचरा संग्रहण करने वाले करने वाला देश का प्रथम राज्य है मध्य प्रदेश। साई का क्षेत्रीय कार्यालय भोपाल में खोला गया, गोरागांव में। लोक कवि ईसुरी की समय अवधि 1841 से 1909 है। सिंध व बेतवा नदी के मध्य अशोकनगर स्थित है। रामसर स्थल भोज बैंड वेटलैंड वह भोपाल में है। पंडित रविशंकर की रचना माय म्यूजिक माय लाइफ है। पतंजलि की रचना महाभाष्य ने की थी। <clears throat> जो रचना है महाभाष्य ने की। राजशेखर की प्रमुख रचनाएं सिद्ध शालभंजिका, बाल महाभारत, भुवन कोश, काव्य सीमांशा और प्रचंड पांडव है। थल सेना का सत्र स्कूल जबलपुर में है, सशस्त्र स्कूल, और थल सेना शैक्षण शैक्षिक प्रशिक्षण कॉलेज व केंद्र पचमढ़ी में है। पश्चिमी मध्य रेलवे मुख्यालय जबलपुर में है। मानव निर्मित भारत की सबसे बड़ी झील वह है इंदिरा सागर खंडवा में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मध्य प्रदेश में अधिवेशन उन्नीस सौ उनतालीस त्रिपुरा में हुआ था। गेहूं अनुसंधान केंद्र मध्य प्रदेश का जबलपुर में है। देश का प्रथम और सौर उद्यान गणेशपुरा राजगढ़ में है। प्रथम ट्रिपल पी आधारित मेडिकल कॉलेज सिवनी में प्रस्तावित है। देश का पहला मोबाइल बैंक खरगोन में स्थित है। प्रदेश की खानों में विश्वविख्यात हीरे, महान मुगल पिट आदि निकाले गए थे। देश का सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य वाला क्षेत्र है मध्य प्रदेश। उज्जैन का महाकालेश्वर मंदिर क्षिप्रा नदी के किनारे स्थित है। केंद्रीय कृषि अभियांत्रिकी संस्थान भोपाल में स्थित है। प्रदेश का प्रथम कृषि अभियांत्रिकी महाविद्यालय जबलपुर में है। बीड़ी उद्योग का महत्वपूर्ण केंद्र वह जबलपुर में है। अमलाई का कागज कारखाना शहडोल जिले में बिड़ला घराने द्वारा स्थापित किया गया है। ग्वालियर में दिया सलाई के डिब्बे बनाने का कारखाना है। मंदसौर जिले का निर्माण चौदहवीं शताब्दी में अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था मंदसौर किले का निर्माण। विख्यात व्यंग्य व्यंग्यकार व्यंग्यकार है व्यंग्यकार हरिशंकर परसाई को मध्य प्रदेश शासन ने 1973 में उनकी कृति रानी नागफनी के लिए पुरस्कृत किया था। प्रसिद्ध समाज सेवा व कांग्रेस नेता सुब्बा राव ने चंबल घाटी में डाकुओं के आत्मसमर्पण में जयप्रकाश नारायण के साथ मिलकर महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
सुप्रसिद्ध चित्रकार मकबूल फिदा हुसैन की अनेक कला प्रदर्शनियां भारत सहित विश्व के अनेक देशों में लग चुकी हैं। उन्नीस सौ छियासठ में पद्मश्री, उन्नीस सौ तिहत्तर में पद्म भूषण तथा उन्नीस सौ सतासी में कालिदास सम्मान सहित अनेक पुरस्कारों से सम्मानित हुए। श्री हुसैन की चर्चित फिल्म थी गजगामिनी। मध्य प्रदेश का प्रथम ट्राईपोर्ट सूखा बंदरगाह पीथमपुर में है। मथुरा रिफाइनरी पर आधारित पेट्रोकेमिकल उद्योग मुरैना में स्थित है। भोपाल गैस कांड जो 2 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को हुआ, उसमें उत्पन्न जहरी गैस को निष्प्रभावी करने के लिए डॉक्टर बरदूराजन के नेतृत्व में चलाया गया अभियान था, तो वह कौन सा था? ऑपरेशन फेथ। प्रदेश में उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में जबलपुर में हुई थी। ग्वालियर के दुर्ग में चतुर्भुज मंदिर, गुजरी महल, सास बहू का मंदिर, मान मंदिर, विष्णु मंदिर, तेली का मंदिर, जैन मूर्तियां आदि हैं। असीरगढ़ के किले का निर्माण आशा नाम के एक अहीर राजा ने करवाया था। इस किले में आशा देवी का मंदिर है बुरहानपुर जिला में। चंदेरी के किले का निर्माण ग्यारहवीं शताब्दी में प्रतिहार नरेश कीर्तिपाल ने कराया था और इस किले में जौहर कुंड, हवा महल, नौखंडा महल दर्शनीय है। सीसा है जबलपुर, होशंगाबाद, शिवपुरी व दतिया में मिलता है। राज्य की सीमा से लगे उत्तर प्रदेश के जो जिले हैं, इटावा जो भिंड से लगा है, झांसी जो दतिया व ग्वालियर से है, और लखीमपुर टीकमगढ़ से व बांदा सिंगरौली से। चारा बनाने का संयंत्र धार में स्थापित किया गया है। सर्वाधिक सरसों उत्पादन क्षेत्र मुरैना व भिंड जिलों में अंतर्गत है। सरसों उत्पादन क्षेत्र मुरैना भिंड जिलों के अंतर्गत है। हरित क्रांति का सर्वाधिक लाभ राज्य में गेहूं फसल को प्राप्त हुआ है। सर्वाधिक हाइड्रेम जल पंप खरगोन जिले में है। मालवा का पठार गेहूं उत्पादन के लिए प्रमुख क्षेत्र है। सहकारी क्षेत्र का सबसे बड़ा सोयाबीन कारखाना सिवनी में है। सोया बिस्कुट बनाने का कारखाना भोपाल में स्थित है। मूंगफली का उत्पादन मालवा के पठार व नर्मदा घाटी के क्षेत्रों में मुख्य रूप से होना है। गिन्नौरगढ़ के किले का निर्माण तेरहवीं शताब्दी में महाराजा उदय वर्मन ने कराया था, जिला सीहोर। आंवला के अधिक उत्पादन के कारण पन्ना जिले को आंवला जिला घोषित किया गया है। मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ है और सर्वाधिक सघन आबादी वाला संभाग तो संभाग है इंदौर।
सबसे अधिक विरल आबादी वाला जिला है वह डिंडोरी है, चौरानवे प्रति वर्ग किलोमीटर 2011 की जनगणना के अनुसार। क्षेत्रफल में सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? तो वह जबलपुर है। क्षेत्रफल में सबसे छोटा संभाग तो वह चंबल है। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ी तहसील तो वह इंदौर है और प्रदेश का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है बालाघाट। सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला है तो वह है भिंड। करेंसी प्रिंटिंग प्रेस देवास में है, जिसमें पाँच रुपये से अधिक के नोट छापे जाते हैं। नोट का कागज बनाने का कारखाना रक्षा पेपर कारखाना कहते हैं जिसे होशंगाबाद में। भील जनजाति मध्य प्रदेश के पश्चिम क्षेत्र झाबुआ, अलीराजपुर व धार में निवास करती है। झाबुआ में लगने वाला भगौरिया हाट भील जनजाति का प्रमुख सांस्कृतिक उत्सव है। घोटुल प्रथा मुड़िया जनजाति में पाई जाती है। मुड़िया जनजाति गोंडों का एक उप विभाग है। एल्किलाइट फैक्ट्री नीमच में नीमच में है और यह वित्त मंत्रालय के अधीन है। रेल कोच फैक्ट्री भोपाल में तथा डीजल इंजन का कारखाना इंदौर में है। बीएचईएल की स्थापना 1960 में ब्रिटेन के सहयोग से की गई। कोयला टर्सियर टर्सियरी युग की चट्टानों में प्राप्त होता है। मध्य प्रदेश में चूने का सर्वाधिक उत्पादन कटनी में होता है, मार्बल इंडस्ट्री कटनी। जहांगीर महल ओरछा के दुर्ग में स्थित है और यहीं पर अबुल फजल की हत्या हुई थी। गोंड जनजाति में दूध लौटावा विवाह प्रचलित है और गोंड गधेड़ो उत्सव भी मनाते हैं। उत्सव भी मनाते हैं। ये भील नहीं दोस्तों, भी मनाते हैं। कोल जनजाति के निवास क्षेत्र रीवा, जबलपुर, शहडोल, सतना और सीधी हैं। कोलों को पंचायत को गोहिया पंचायत कहते हैं। सूती वस्त्र के उत्पादन में मध्य प्रदेश का स्थान तीसरा है, जबकि महाराष्ट्र व गुजरात प्रथम व द्वितीय स्थान पर है। राज्य में राष्ट्रपति शासन तीन बार लगाया गया है। राज्य का सबसे बड़ा शक्कर कारखाना बरलाई इंदौर में है। ललित कला क्षेत्र में दी जाने वाली फेलोशिप अमृता शेरगिल फेलोशिप है। मध्य प्रदेश की जनजाति को आदिवासी नाम से सुशोभित करने वाले व्यक्ति ठक्कर बापा हैं। बाबा साहबुद्दीन औलिया के नाम पर उर्स आयोजित करने वाला जिला कौन सा है? तो वह नीमच। सबसे छोटा वनव्रत है तो वह शाजापुर है। बौद्ध जगत की पवित्र नगरी सांची है। मैंगनीज नगरी बालाघाट है और सबसे बड़ा वनव्रत है खंडवा का।
सबसे कम सिंचाई वाला जिला तो वह डिंडोरी है। राज्य में विदिशा सबसे बड़ा चना उत्पादक जिला है। कपास का सर्वाधिक क्षेत्र खरगोन जिले में है। संगमरमर नगरी मार्बल सिटी जबलपुर है। शिल्पकला का तीर्थ खजुराहो कहते हैं। आनंद नगरी मांडू को कहते हैं, सिटी ऑफ जॉय। राज्य का पुराना विधानसभा भवन मिंटो हॉल कहलाता है। राज्य का जो विद्युत मंडल है उसको शक्ति भवन कहते हैं। मुख्यमंत्री का जो निवास स्थल है वह श्यामला हिल्स है भोपाल में। पासपोर्ट भवन भोपाल में है। सर्वाधिक समय तक राज्यपाल रहे तो वह श्री हरि विनायक पाटस्कर और सबसे कम समय तक राज्यपाल रहे पट्टाभी सीतारमैया। राज्य में विश्वामित्र पुरस्कार खेल प्रशिक्षक को दिया जाता है। तरुण भदौड़ी पुरस्कार पत्रकारिता से संबंधित है, दो युवाओं को दिया जाता है। सर्वाधिक तापमान वाला जिला है तो वह है ग्वालियर। प्रियदर्शनी इंदिरा पॉइंट्स पचमढ़ी में स्थित है। खजुराहो के विष्णु मंदिर की स्थापना यशोवर्मन चंदेल ने की थी। रामगढ़ की झांसी की रानी उपनाम रानी अवंतीबाई का है। रानी अवंतीबाई का उपनाम है रामगढ़ की झांसी की रानी। लकड़ी चीरने का मुख्य केंद्र है जबलपुर। राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन हुआ उन्नीस सौ पंचानवे में और राज्य भोपाल, राजधानी भोपाल से सर्वाधिक दूरी पर स्थित जिला है तो वह है सिंगरौली, 780 किलोमीटर दूरी पर। मध्य प्रदेश का प्रथम ताप विद्युत केंद्र तो वह है चांदनी ताप विद्युत केंद्र नेपानगर। मध्य प्रदेश का प्रथम जल विद्युत केंद्र है तो वह है गांधी सागर विद्युत केंद्र। बालाघाट जनसंपर्क कार्यालय प्रदेश का प्रथम पेपरलेस कार्यालय है। मध्य प्रदेश का प्रथम विश्वविद्यालय हरिसिंह गौर विश्वविद्यालय है। प्रदेश का पहला सेल सेचरिच सेल्चरिच जैविक खाद संयंत्र भोपाल में। मध्य प्रदेश का छतरपुर प्रदेश का पहला शिल्प ग्राम है। मध्य प्रदेश की पहली खुली जेल नवजीवन शिविर के नाम से गुना के मुंगावली में खोली गई। ऐतिहासिक धरोहरों के संरक्षण के लिए प्रदेश का पहला राज्य संग्रहालय भोपाल में स्थापित किया गया। मध्य प्रदेश का प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व पचमढ़ी में स्थापित किया गया। प्रदेश की प्रथम झींगा हेचरी बालाघाट जिले में स्थापित की गई है। राज्य राज्य का पहला समा <clears throat> सॉरी राज्य का पहला समाचार पत्र ग्वालियर अखबार था। राज्य का एकमात्र यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय बुरहानपुर में है। प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी पचमढ़ी है। प्रदेश की संस्कार राजधानी जबलपुर है। प्रदेश की औद्योगिक राजधानी इंदौर है। देश का प्रथम एडवोकेट ट्रेनिंग सेंटर ग्वालियर में है। सामुदान जैविक फर्म हाउस डबरा ग्वालियर में है। मध्य प्रांत की एकमात्र रियासत मकड़ाई रियासत जो वर्तमान मध्य प्रदेश में शामिल है। जोबट रियासत अलीराजपुर जिले का है।
जोबट रियासत वर्तमान मध्य प्रदेश में रियासत संख्या इकसठ है। मुक्तागिरी बैतूल जैन तीर्थ स्थल है। मुक्तागिरी बैतूल जैन तीर्थ स्थल है। यहाँ जैन धर्म के छप्पन मंदिर हैं। रीवा में चूना पत्थर, डोलामाइट, गेरू खनिज पदार्थ मिलते हैं। टोंस जल विद्युत केंद्र 315 मेगावाट रीवा में है। बांधवगढ़ का किला बघेलखंड के राजाओं द्वारा निर्मित है और चौदहवीं शताब्दी में राजा विक्रमादित्य ने अपनी राजधानी बांधवगढ़ से रीवा स्थानांतरित की। यहाँ पर शेषशाही तालाब है तथा विष्णु जी का मंदिर है। चित्रकूट में महात्मा गांधी ग्रामोदय विश्वविद्यालय, जिसके संस्थापक नानाजी देशमुख हैं। विकलांग विश्वविद्यालय चित्रकूट में है। मंगलगिरी जैन तीर्थ स्थल सागर में है। छतरपुर में जल विहार का मेला लगता है। ओरछा को 1531 ईसा में राज राजा रुद्र प्रताप सिंह बुंदेला ने राजधानी बनाई। बातीगढ़ का किला दमोह पार्शियन वास्तुकला का उदाहरण है। जो बातीगढ़ का किला दमोह में है वह पार्शियन वास्तुकला का एक अच्छा उदाहरण है। तवा तथा देनवा नदी का उद्गम स्थल, तवा तथा देनवा नदी का उद्गम स्थल महादेव पर्वत पचमढ़ी। जमधारा रेणुका माता मंदिर भिंड में है। भिंडी भिंड ऋषि के नाम पर भिंड का नाम पड़ा। आर्डिनेंस फैक्ट्री आईसीसी व कैमूर सीमेंट कंपनी कटनी में है। चूना नगरी व संगमरमर नगरी कटनी में है। हैप्पीनेस मंत्रालय बनाने की घोषणा 2016 करने वाला मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य है। देश की पहली मलखम्ब अकादमी मध्य प्रदेश के उज्जैन में खोली जाएगी। मध्य प्रदेश किन्नर बोर्ड गठित करने वाला देश का पहला राज्य है किन्नर बोर्ड। ईमेल नीति लागू करने वाला मध्य प्रदेश भारत का पहला राज्य है। मध्य प्रदेश देश का ऐसा पहला राज्य जिसका अपना राज्य गान है। प्रत्येक गांव का मास्टर प्लान बनाने वाला मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य है। जैविक उत्पाद में देश में प्रदेश का शीर्ष स्थान है। मध्य प्रदेश का पहला मदर मिल्क बैंक होशंगाबाद जिला अस्पताल में खोला गया है। प्रदेश का पहला पोषण केंद्र अटल बाल आरोग्य मिशन के तहत नेता सुभाष चंद्र मेडिकल हॉस्पिटल जबलपुर में स्थापित किया गया। नर्मदा नदी पर बनने वाला धुआंधार जलप्रपात प्रदेश का एकमात्र जलप्रपात है जो संगमरमर की चट्टानों से है। मध्य प्रदेश का सर्वप्रथम बजट वित्त मंत्री मिश्रीलाल गंगवाल ने 10 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को प्रस्तुत किया था। प्रदेश का पहला सांस्कृतिक विश्वविद्यालय उज्जैन में स्थापित किया गया है। मध्य प्रदेश में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा टर्मिनल भोपाल में स्थापित किया गया है। मध्य प्रदेश में पहली स्थायी लोक अदालत की स्थापना इंदौर में की गई थी।
मध्य प्रदेश के खरगोन जिले का प्रथम शाक सब्जी प्रक्रिया केंद्र स्थापित किया गया है खरगोन जिले में। प्रदेश की ऋतु संबंधी आंकड़े बताने का बताने वाला एकमात्र वैधशाला इंदौर में है। मध्य प्रदेश का एकमात्र रेप्टाइल पार्क पन्ना में है। मध्य प्रदेश का एकमात्र घड़ी बनाने का कारखाना बैतूल में है। मध्य प्रदेश का प्रथम पर्यटन नगरी शिवपुरी। मध्य प्रदेश का पहला सूचना प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय ग्वालियर में स्थापित किया गया। प्रदेश का एकमात्र जड़ी बूटी बैंक पर्यटक नगरी पचमढ़ी के पनारपानी क्षेत्र में स्थापित किया गया है। मध्य प्रदेश का पहला सर्प उद्यान भोपाल में स्थापित किया गया है। रीवा प्रदेश का एकमात्र जिला है जहां सफ़ेद शेर पाए जाते हैं। घातक पशु बीमारियों के लिए वैक्सीन बनाने वाली प्रदेश की एकमात्र बायोलॉजिकल लैब महू में है। मध्य प्रदेश की एकमात्र महिला जेल होशंगाबाद में है। प्रदेश का एकमात्र सैनिक अड्डा महाराजपुर मुरार ग्वालियर में है। मध्य प्रदेश का एकमात्र उद्यानिकी महाविद्यालय मंदसौर में है। प्रदेश का प्रथम चिकित्सा महाविद्यालय 1946 में ग्वालियर में स्थान स्थापित किया गया। मध्य प्रदेश का एकमात्र सैनिक स्कूल रीवा में है। मध्य प्रदेश के रतलाम में प्रदेश का पहला अंगूर अनुसंधान केंद्र बनाया गया। प्रदेश का पहला विमान रिपेयरिंग सेंटर इंदौर में स्थापित किया गया। प्रदेश में प्रथम भीली सामुदायिक रेडियो केंद्र भावरा में प्रारंभ किया गया। मध्य प्रदेश का पहला किसान विद्यालय जबलपुर में खोला गया है। दुनिया की पहली भीली भाषा की फिल्म फैसला की संपूर्ण शूटिंग मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले में की गई। कृषि आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत करने वाला मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य है। देश का प्रथम दक्षिणमुखी ज्योतिर्लिंग उज्जैन में है। कान्हा टाइगर रिजर्व देश का पहला पर्यटन स्थल है जहां तेरह बैगा महिलाएं गाइड का प्रशिक्षण लेने के बाद सफलतापूर्वक कार्य कर रही हैं। देश का पहला बौद्ध विश्वविद्यालय मध्य प्रदेश के सांची जिला रायसेन में स्थापित किया गया। देश के पहले सौर ऊर्जा पार्क की स्थापना मध्य प्रदेश के राजगढ़ जिले के ग्राम गणेशपुर में की जा रही है। मध्य प्रदेश देश का प्रथम राज्य है जिसने लोक सेवा प्रदाय गारंटी अधिनियम लागू किया है। मध्य प्रदेश तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत पंचायती राज लागू करने वाला देश का पहला राज्य है। ग्राम न्यायालय स्थापित करने वाला देश का पहला राज्य है मध्य प्रदेश। ग्राम न्यायालय। वनों का पूर्ण राष्ट्रीयकरण करने वाला देश का प्रथम राज्य है मध्य प्रदेश। देश में जिला सरकार स्थापित करने वाला पहला राज्य है मध्य प्रदेश। हीरा उत्पादन करने में देश का प्रथम स्थान है मध्य प्रदेश का। मध्य प्रदेश की प्रथम खुली जेल कॉलोनी होशंगाबाद में स्थापित की गई है। मध्य प्रदेश का पहला आयकर हेल्प सेंटर इंदौर में प्रारंभ किया गया है। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक पूर्वी जिला सिंगरौली है। मध्य प्रदेश का पहला police training sorry police metro थाना वह हबीगंज भोपाल में स्थापित है। और मध्य प्रदेश का सर्वाधिक पश्चिमी जिला है वह अलीराजपुर है। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक उत्तरी जिला वह मुरैना है और मध्य प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला बुरहानपुर है। देश का एकमात्र मानव संग्रहालय भोपाल में है। मध्य प्रदेश गेरू उत्पादन में देश में प्रथम स्थान पर है। देश का सर्वाधिक सोयाबीन लगभग 80 प्रतिशत मध्य प्रदेश में उत्पादित होता है। मध्य प्रदेश हिंदी भाषा में गजेटियर प्रकाशित करने वाला देश का पहला राज्य है। मध्य प्रदेश के जबलपुर में देश का पहला विकलांग पुनर्वास केंद्र स्थापित किया गया है। देश का पहला रत्न परिष्कृत केंद्र जबलपुर में स्थापित किया गया है। देश ही नहीं, एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन संयंत्र उज्जैन में स्थापित है। देश में सर्वाधिक पवन चक्कियाँ मध्य प्रदेश में है। देश का पहला सोयाबीन वायदा बाजार इंदौर में स्थापित किया गया है। देश की एकमात्र चाय अकादमी भोपाल में है। ग्राम सभा की शुरुआत करने वाला देश का पहला राज्य मध्य प्रदेश है। मध्य प्रदेश में देश का पहला कार्गो हवाई अड्डा स्थापित किया जा रहा है। मध्य प्रदेश का लाख उत्पादन में देश में प्रथम स्थान है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में देश का पहला नेशनल सेलिंग स्कूल प्रारंभ किया गया है। भारत का पहला रामायण कला संग्रहालय मध्य प्रदेश के ओरछा में स्थापित किया गया है। साथ ही ओरछा में देश का पहला रामायण म्यूजियम भी स्थापित है। बीएचईएल द्वारा भोपाल में संचालित Jawaharlal Nehru school ISO nine double zero one तथा दो हज़ार प्रमाण पत्र प्रदान किया गया है। मध्य प्रदेश पुरुष नसबंदी के मामले में देश में पहले स्थान पर है। भारत में सती प्रथा के प्रथम साक्ष्य मध्य प्रदेश के सागर जिले के एरण अभिलेख से प्राप्त हुए। देश का पहला शिव संग्रहालय राजधानी भोपाल के निकट स्थित भोजपुर में प्रस्तावित है। एशिया का सबसे बड़ा पनीर नियंत्रण संयंत्र मध्य प्रदेश के खजुराहो में स्थापित किया गया है। अब जानते हैं मध्य प्रदेश के प्रमुख अनुसंधान केंद्र और प्रशिक्षण संस्थान। तो राष्ट्रीय यातायात प्रबंधन एवं शोध संस्थान भोपाल में है। National Institute of Fashion Technology Bhopal में है। अटल बिहारी लोक प्रशासन संस्थान भोपाल में है। फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी है सागर जिले में है। स्वान प्रशिक्षण केंद्र Bhadbhada Bhopal. Art and practice centre Indore. राष्ट्रीय विधि संस्थान भोपाल। पटवारी प्रशिक्षण केंद्र ग्वालियर। केंद्रीय कृषि अभियान संस्थान Bhopal. Advocates continuing legal education institute Gwalior. अंगूर अनुसंधान केंद्र रतलाम। राज्य स्तरीय ज्ञान प्रबंधन केंद्र भोपाल।
भारतीय पर्यटन एवं पर्यटन प्रबंधन संस्थान ग्वालियर, राष्ट्रीय खरपतवार विज्ञान अनुसंधान केंद्र Jabalpur, Indian Institute of Social Science Bhopal, Central Institute of Agriculture Engineering Bhopal, Madhya Pradesh गेहूं अनुसंधान केंद्र पावरखेड़ा होशंगाबाद, महिला एवं बाल विकास प्रशिक्षण संस्थान Betul, driving training centre Salimeta Lingagaon Chhindwara, एकीकृत पुलिस संस्थान भोपाल, प्रदेश का पहला जैन शोध दर्शन संस्थान Chhindwara, animal surrogacy lab Bhopal, Atal Bihari Vajpayee संस्कृति एवं कला केंद्र मुरैना, एकलव्य तीरंदाजी अकादमी प्रस्तावित जबलपुर में, ग्रामीण पंचायत प्रशिक्षण संस्थान यह अमरकंटक में, अंतर्राष्ट्रीय मक्का व गेहूं अनुसंधान केंद्र खमरिया जबलपुर, मानव विकास संस्थान छिंदवाड़ा, मध्य प्रदेश वन अनुसंधान संस्थान जबलपुर में है, लेजर किरण ऊर्जा अनुसंधान केंद्र इंदौर में, महात्मा गांधी राज्य ग्रामीण विकास संस्थान जबलपुर, पुलिस वायरलेस प्रशिक्षण महाविद्यालय इंदौर, राज्य विज्ञान शिक्षा संस्थान जबलपुर, तुलसी शोध संस्थान तो वह चित्रकूट में है, मध्य प्रदेश भू राजस्व एवं बंदोबस्त प्रशिक्षण संस्थान ग्वालियर, मध्य प्रदेश नरोन्हा प्रशासनिक अकादमी भोपाल, पुनर्गठन के पहले मध्य प्रदेश की राजधानी नागपुर, मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग भोपाल, मध्य प्रदेश सूचना आयोग यह भी भोपाल, प्रथम महिला राज्यपाल सुश्री सरला ग्रेवाल, प्रथम मुख्य सचिव एच एस कामत, प्रथम विपक्ष का नेता विष्णुनाथ ताम्रकार, प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कैलाश जोशी, प्रथम निर्वाचन आयुक्त एन वी लोहानी, प्रथम लोकायुक्त बी वी दीक्षित, मध्य प्रदेश जिला पुनर्गठन आयोग के प्रथम अध्यक्ष बी आर दवे और नोबेल शांति पुरस्कार प्राप्तकर्ता कैलाश सत्यार्थी। प्रथम महिला फाइटर पायलट अवनी चतुर्वेदी, प्रथम आईपीएस महिला कुमारी आशा गोपाल और प्रथम आईएएस महिला निर्मला बुच और प्रथम राज्य योजना मंडल के उपाध्यक्ष डॉक्टर दयाशंकर नाग। तो दोस्तों ये थे आज के वीडियो में मध्य प्रदेश से जुड़े महत्वपूर्ण वन लाइनर्स। आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.